Hello everyone, a very good morning to all of you. और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे 4 नवंबर 2024 से जुड़े आपके daily current affairs के क्वेश्चंस। डेली बेसिस पे हम 12 क्वेश्चंस को कवर करते हैं विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स। इसके अलावा आपको मैं जो है उस क्वेश्चन की जिस प्रकार की टाइप रहती है उससे जुड़ा आप पिछले Current Affairs के क्वेश्चन का रिवीजन करवाती हूँ। स्टैटिक पार्ट काफ़ी ज़्यादा वीडियो में हम कवर करते हैं। इसके अलावा अगर किसी स्टेट की बात आती है तो स्टेट का हम राज्य दर्शन करते हैं, उसके बारे में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देती हूँ। अगर कोई आपकी कंट्री की बात आती है तो उससे जुड़े हम Current Affairs के क्वेश्चन देखते हैं। तो ओवरऑल वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी, आपके सभी अपकमिंग एग्जाम में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। और आपको डेली बेसिस पे हमारी जो क्लास है फ्रेंड्स की मिलती है सुबह 5 बजे, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट टाइम सेशन देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और हमारे चैनल पे जो है न्यू न्यू वीडियो देखने के लिए, इसके अलावा आपको मंथली वीडियोस दी जाती हैं, वीकली दी जाती हैं और daily current affairs के सेशन रहते हैं Current Affairs के, तो वो सभी आपको देखने को मिलेंगी। तो इसलिए आप ज़रूर हमारे चैनल के साथ जुड़िए। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं पिछले डे के रिवीजन के साथ। तो फ्रेंड्स, किस राज्य में बने दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर प्लांट स्पेस सप्लाई जो है वो शुरू हुई? राइट आंसर मध्य प्रदेश है। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया गया 31 अक्टूबर को, क्या और ये जो है ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। कौन सा प्राणी उद्यान भारत का पहला भारतीय हरित भवन परिषद प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला प्राणी उद्यान बनेगा? राइट आंसर है दुर्गेश अरण्य प्राणी उद्यान। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद भ्रष्टाचार निरोधक इकाई के जो नए अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं सुमति धर्मवर्धने। मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने पशु स्वास्थ्य सुरक्षा को मजबूत करने के लिए कितने मिलियन डॉलर की महामारी निधि परियोजना की स्टार्टिंग करी? 25 मिलियन डॉलर की। नेक्स्ट है राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का जो 20वां स्थापना दिवस है ये कब सेलिब्रेट किया गया? 28 अक्टूबर को। और थीम था व्यवहार परिवर्तन के लिए जागरूकता के माध्यम से आपदा जोखिम को कम करने के लिए समुदाय को सशक्त बनाना। भारत के सभी समय के टेस्ट विकेट लेने वाले में रविंद्र जडेजा जो है फ्रेंड्स ये पहुंच गया 5वें स्थान पर और इसमें शीर्ष 4 खिलाड़ी हैं आपके अनिल कुंबले, रविचंद्रन अश्विन, कप, कपिल देव और हरभजन सिंह। नवंबर 2024 में गंगा उत्सव जो है ये आपका सेलिब्रेट करा गया हरिद्वार में। नेक्स्ट देखिए किस देश ने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल जिसका नाम है ह्वासोंग 19 इसका सफल परीक्षण करा? तो ये सफल परीक्षण करा है उत्तर कोरिया ने। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने किस देश में वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो है ये वो इसका उद्घाटन करा? तो ये उद्घाटन करा है सऊदी अरब के रियाद में। 29 अक्टूबर 2024 को धनतेरस के अवसर पर आरबीआई ने बैंक ऑफ इंग्लैंड से भारत से सुरक्षित भंडारण स्थलों में कितने टन सोना मंगवाया? 102 टन। अक्टूबर 2024 में किस केंद्रीय मंत्री ने अदिति 3.0 और डिस्क 13 को लॉन्च करा? तो ये लॉन्च करा गया हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, हमारी अक्टूबर की जो है monthly current affairs की बुक लॉन्च हो चुकी है। यहाँ पे आपको सैम्पल पेपर दिखाया गया है स्क्रीन के ऊपर, तो इस प्रकार की आपकी ई बुक रहेगी, ठीक है। अभी आपको एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताए जाएंगे जो भी नीडेड होंगे उसमें, और इसके अलावा आपको जो है इमेजेस भी मिलेंगी अभी हमारी ई बुक्स में। मतलब हम डे बाय डे जो है अपनी क्वालिटी और ज़्यादा इंप्रूव करेंगे ताकि आपको जो है किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। एकदम बेस्ट क्वालिटी का कंटेंट रहेगा। फिफ्टीन क्वेश्चन जो है डेली बेसिस पे इसमें ऐड होते हैं पर डे के हिसाब से। इसके अलावा अगर आपको हमारी लास्ट नाइन मंथ और लास्ट टेन मंथ की जो ई बुक लॉन्च हुई है वो चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहीं आपको monthly current affairs की बुक मिल जाएगी और यहीं आपको last nine month, eighth month, last ten month की ई बुक मिल जाएगी Current Affairs की। जी के जी एस की ई बुक लॉन्च हुई है रिसेंट में, वो भी मिल जाएगी। हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम से है। ये पार्ट वन है, इसमें टॉप थाउजेंड क्वेश्चन आपके हैं। इस प्रकार ही आपको अपकमिंग डेज में इसके नेक्स्ट पार्ट भी देखने को मिलेंगे जो कि नेक्स्ट वीक से आपके आने स्टार्ट हो जाएंगे। वीडियो के जो है फ्रेंड्स फ्री पीडीएफ्स के लिए आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पे आपको काफ़ी सारे अपडेट्स दिए जाते हैं। रवि स्टडी जो है, रवि जी के ऐप सॉरी, ये हमारा एप्लीकेशन है, इसे भी इंस्टॉल कर लीजिए आप। इस पर भी आपको काफ़ी कुछ मिलेगा देखने को, इसके बारे में आपको एंड में बताऊंगी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप का लिंक और वेबसाइट का लिंक मिलेगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए पहले अपना सेशन स्टार्ट करते हैं आज का। चार November 2024 का आपका आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य या फिर यूटी में स्थित राष्ट्रपति भवन, सांस्कृतिक केंद्र और अमृत उद्यान में कोणार्क चक्र की चार बलुआ पत्थर की प्रतिकृतियां स्थापित की गई? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी है फ्रेंड्स, नई दिल्ली में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो नई दिल्ली स्थित राष्ट्रपति भवन, सांस्कृतिक केंद्र और अमृत उद्यान में कोणार्क चक्र की चार बलुआ पत्थर की प्रतिकृतियां जो है फ्रेंड्स ये स्थापित की गई है। ये कोणार्क चक्र की प्रतिकृतियां भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रदर्शित करेंगी और उसका प्रचार भी करेंगी। कोणार्क सूर्य मंदिर जो है वो है क्या, तो इसके बारे में बता दूं आपको, ये यूनेस्को की सूची में शामिल एक विश्व धरोहर स्थल है जो कि ओडिशा राज्य में स्थित है। कोणार्क चक्र में फ्रेंड्स आठ चौड़ी तीलियां और आठ आंतरिक तीलियां हैं और इसका व्यास नौ फीट का है। कोणार्क मंदिर जो है ये सूर्य देवता को समर्पित है। तो हमारे क्वेश्चन में हमने देखा कि राष्ट्र भवन में जो है नई दिल्ली में सांस्कृतिक केंद्र और अमृत उद्यान में फ्रेंड्स कोणार्क चक्र की चार बलुआ पत्थर की प्रतिकृतियां जो है ये स्थापित होंगी। तो मैं आपको राष्ट्रपति भवन से जुड़ा कुछ स्टैटिक पार्ट कवर करवाना चाहूँगी जिससे कि आपको अपकमिंग एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो राष्ट्रपति भवन जो है ये किसका आधिकारिक निवास होता है? ये भारत के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास है। ये फ्रेंड्स आपका स्थित है नई दिल्ली में और पहले इसका नाम होता था वाइसराय हाउस। राष्ट्रपति भवन जो है इसे डिज़ाइन किया गया है एडविन लुटियन के द्वारा। इसका निर्माण जो है ये कब पूरा हुआ था? 1929 में।
नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक के ऐतिहासिक मार्ग का नाम बदलकर कर्तव्य पथ जो है वो कर दिया गया। आज़ादी के बाद इसे क्या कहा जाता था? राजपथ। तो इसका राजपथ पहले नाम था, लेकिन अभी इसका नया नाम कर दिया गया है कर्तव्य पथ। भारत का पहला भूमिगत संग्रहालय जो है फ्रेंड्स की नई दिल्ली में कहाँ पर जनता के लिए खोला गया? राष्ट्रपति भवन में। नई दिल्ली में भारत के राष्ट्रपति के आधिकारिक निवास राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में स्थित मुगल गार्डन हर वर्ष कितने कितने महीनों में जो है जनता के लिए खुला रहता है? फरवरी और मार्च के महीने में। गणतंत्र दिवस परेड जो है फ्रेंड्स ये आपकी स्टार्ट होती है राष्ट्रपति भवन से, और राष्ट्रपति भवन के दरबार हॉल का जो है नाम बदल कर कर दिया गया है गणतंत्र मंडप, और अशोक हॉल का नाम बदल कर कर दिया गया है अशोक मंडप। तो ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर कर लिया आपके राष्ट्रपति भवन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो किस केंद्रीय मंत्री ने नागरिक पंजीकरण प्रणाली मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? हमारा right answer option number B है अमित शाह ने। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा नागरिक पंजीकरण प्रणाली मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया। ये एप्लीकेशन फ्रेंड्स जन्म और मृत्यु पंजीकरण को सहज और परेशानी मुक्त बनाएगा। इस एप्लीकेशन से नागरिक किसी भी समय किसी भी स्थान से और अपने राज्य की आधिकारिक भाषा में जो है वो पंजीकरण कर सकेंगे। जन्म और मृत्यु पंजीकरण अधिनियम 2023 के अनुसार 1 अक्टूबर 2023 से देश में होने वाले सभी जन्म और मृत्यु को केंद्र के पोर्टल के माध्यम से डिजिटल रूप से जो है वो पंजीकृत किया जाना है। क्वेश्चन की आपकी टाइप है ऐप एंड पोर्टल से जुड़ी हुई, तो आइए पिछले आपके ऐप एंड पोर्टल से जुड़े हुए क्वेश्चंस का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो डिजी लॉकर ने सरकारी सेवाओं तक निर्बाध पहुंच के लिए किस ऐप के साथ साझेदारी करी? उमंग ऐप के साथ। किस मंत्रालय ने flood watch India 2.0 app launch करा? ये लॉन्च किया गया केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। तीन नए आपराधिक कानूनों के लिए ई सक्षम, न्याय सेतु और न्याय श्रुति और ई समन ऐप जो है फ्रेंड्स की लॉन्च करा गया अमित शाह जी के द्वारा। किस राज्य के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने लोकपत मोबाइल ऐप लॉन्च करा? तो ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं। यातायात निगरानी के लिए सिटीजन सेंटिनल ऐप जो है फ्रेंड्स की लॉन्च करा गया किस राज्य द्वारा? केरल के द्वारा। तीन नए आपराधिक कानूनों पर विस्तृत जानकारी प्रदान करने के लिए संज्ञान ऐप जो है ये लॉन्च किया गया है रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक मनोज यादव के द्वारा। भारतीय नागरिकों के लिए सुरक्षित और कानूनी प्रवास को बढ़ावा देने के लिए पुनर्निर्मित e migrate V two point zero web portal और मोबाइल ऐप का उद्घाटन करा हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर जी ने। ऐप एनसीआरबी आपराधिक कानूनों का संकलन किसने लॉन्च करा है? एनसीआरबी ने, राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने, ठीक है। साथ ही two point zero personal finance app launch हुआ भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के द्वारा, जिसे कि शॉर्ट फॉर्म में हम सेबी कहते हैं। रिटेल इन्वेस्टर्स और अन्य चीज़ों को आसान बनाने के लिए प्रवाह पोर्टल जो है ये RBI retail direct mobile app launch करा गया आरबीआई के द्वारा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, किस राज्य के स्पेशल टास्क फोर्स के चार सदस्यों को केंद्रीय गृह मंत्री दक्षता पदक से सम्मानित किया गया? हमारा right answer option number C है असम के।
फ्रेंड्स, असम के स्पेशल टास्क फोर्स के चार सदस्यों को गृह मंत्रालय द्वारा विशेष अभियानों में उत्कृष्टता के लिए केंद्रीय गृह मंत्री दक्षता पदक से सम्मानित किया गया। ये सम्मान 21 मार्च 2023 से 20 मार्च 2024 तक असम के सबसे अधिक दबाव वाले आपराधिक मुद्दों पर निपटने में उनके महत्वपूर्ण योगदान को मान्यता देता है। स्पेशल टास्क फोर्स ने मानव पदार्थों की तस्करी, नकली मुद्रा और गैंडे के अवैध शिकार को लक्षित करके रणनीतिक अभियानों के माध्यम से प्रभावशाली परिणाम प्राप्त किए, जिस वजह से उन्हें इस पदक से सम्मानित किया गया। कुछ बात असम राज्य की आई है तो आज मैं आपको असम का राज्य दर्शन करवाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। राजधानी है इसकी फ्रेंड्स दिसपुर। स्थापना इसकी हुई थी 26 जनवरी 1950 को। तो मुख्यमंत्री इसके हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, ये इनकी इमेज है। राज्यपाल है लक्ष्मण प्रसाद आर्य आचार्य, ये इन्हें आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको असम का जो है मैप भी दिया गया है, जिसके थ्रू आप असम की लोकेशन देख सकते हैं, इसके पड़ोसी राज्य, पड़ोसी देश देख सकते हैं। तो असम की जो है फ्रेंड्स कुल दो पड़ोसी देश हैं, भूटान और बांग्लादेश, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए भूटान और बांग्लादेश जो है वो इसके, यहाँ पे बांग्लादेश, ये जो है ये इसके पड़ोसी देश हैं। अगर बात करें यहाँ की कुल पड़ोसी राज्यों की, तो फ्रेंड्स असम के कुल सात पड़ोसी राज्य हैं, जिनमें है मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और पश्चिम बंगाल। राज्य जो पक्षी है असम का वो है वुड डक, राजकीय पशु है एक सींग वाला गैंडा, राजकीय वृक्ष है होलोंग। लोक नृत्य है यहाँ के बिहू, बोगुरुम्बा, भोरताल, सत्रित्या, झुमुर। त्योहार जो कि यहाँ पे सेलिब्रेट किए जाते हैं उनमें है बिहू, मी डैम मी फी, जोरहाट, अंबुबाची त्योहार, बोहाग बिहू, माजुली उत्सव, रोंगकर त्योहार। कौन सा राज्य जो है फ्रेंड्स वो असम से निकाला गया था? तो मेघालय जो है ये असम से निकाला गया था और फिर ये जो है अलग एक राज्य के रूप में विकसित हुआ। नेक्स्ट आपका इसरो ने किस राज्य या फिर यूटी में भारत के पहले एनालॉग अंतरिक्ष अभियान का शुभारंभ करा? तो ये शुभारंभ करा गया है लेह लद्दाख में, यानी कि option number A right answer है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं। तो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने फ्रेंड्स लद्दाख के लेह में देश के पहले एनालॉग अंतरिक्ष अभियान का शुभारंभ करा। इस मिशन का उद्देश्य अंतरिक्ष में रहने की चुनौतियों का अध्ययन करने के लिए लद्दाख की मंगल जैसी स्थितियों का उपयोग करते हुए एक अंतर्ग्रहीय आवास का अनुकरण करना है, जिससे कि भविष्य के अन्वेषण को लाभ होगा। ये mission human space space flight centre A A K A A space studio Ladakh विश्वविद्यालय, आईआईटी बॉम्बे के सहयोग और लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद के समर्थन से शुरू हुआ। इसरो के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करते हैं। तो इसरो की स्थापना 1969 में हुई थी। मुख्यालय है बेंगलुरु में। करंट अध्यक्ष है एस सोमनाथ और ये जो है ये अंतरिक्ष विभाग के अधीन अंतरिक्ष एजेंसी है। भारत में जो है फ्रेंड्स अंतरिक्ष अनुसंधान और अन्वेषण गतिविधियों की योजना और क्रियान्वयन जो है इसके लिए ये जिम्मेदार है।
नेक्स्ट देखिए, किसके द्वारा गुजरात के अहमदाबाद में सबसे बड़े अपशिष्ट से ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया गया? हमारा राइट आंसर इस क्वेश्चन का रहेगा option number B, Amit Shah ji के द्वारा। तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने अहमदाबाद के पिपलाज में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के माध्यम से स्थापित गुजरात के सबसे बड़े अपशिष्ट से ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है। इसकी लागत जो है फ्रेंड्स की 375 करोड़ रुपए है। ये संयंत्र गुजरात सरकार और जिंदल शहरी अपशिष्ट प्रबंधन कंपनी के सहयोग से बनाया गया है और ये जो है ये प्रतिदिन 1000 मीट्रिक टन ठोस अपशिष्ट को संसाधित कर सकता है, जिसमें कि 15 मेगावाट तक बिजली पैदा हो सकती है। सेशन को आगे बढ़ाते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर फर्स्ट टाइम सेशन देख रहे हैं क्लास में तो चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही आपके Current Affairs के सेशन के लिए। क्वेश्चन आपका, भारत और किस देश के बीच नौवां संयुक्त अभ्यास जिसका नाम है गरुड़ शक्ति, ये 2024 में इसका आयोजन हुआ। तो इसका आयोजन हुआ है भारत और इंडोनेशिया के बीच, यानी कि आपका option number B right answer है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करवा देती हूँ। तो भारत और इंडोनेशिया के बीच जकार्ता में संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है गरुड़ शक्ति 24, इसका जो है फ्रेंड्स नौवां संस्करण आयोजित हुआ। इसके लिए पैराशूट रेजिमेंट के 25 कर्मियों वाली भारतीय सेना की टुकड़ी जकार्ता के लिए रवाना हो गई। ये अभ्यास 1 से लेकर 12 नवंबर 2024 तक चलेगा और इस अभ्यास में उन्नत विशेष बल कौशल, हथियारों, रणनीति और तकनीकों पर ज्ञान साझा करना शामिल होगा। इन कौशलों को एकीकृत करने के लिए अंतिम सत्यापन अभ्यास भी शामिल होगा। क्वेश्चन की आपकी टाइप है सैन्य अभ्यास से जुड़ी, तो आइए पिछले आपके सैन्य अभ्यास से जुड़े क्वेश्चंस का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। हमारी वीडियो पे हम फ्रेंड्स रिवीजन पार्ट पे काफ़ी ज़्यादा फोकस रखते हैं, इससे जो है आपको पिछली चीज़ें काफ़ी लंबे समय तक याद रहती हैं। तो देखिए फर्स्ट आपका संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास जो है ये हुआ भारत और अमेरिका के बीच, कहाँ पे? राजस्थान के बीकानेर में। संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नजा जो है ये 2024 में भारत और ओमान के बीच हुआ और आयोजन इसका किया गया था ओमान के सलालाह में। संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री हुआ भारत और थाईलैंड के बीच, आयोजन स्थल क्या है? थाईलैंड का ताक प्रांत। संयुक्त सैन्य अभ्यास डस्ट लीग जो है ये भारत और उज्बेकिस्तान के बीच हुआ, कहाँ पे? उज्बेकिस्तान के टर्मे जिला में। ये सभी आपके 2024 के सैन्य अभ्यास हैं, ठीक है। तो एक्स टाइगर ट्रायम्फ जो है ये 24 ये हुआ भारत और अमेरिका के बीच, कहाँ पे? भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। धर्म गार्जियन हुआ जापान और भारत के बीच, कहाँ पर? राजस्थान में। वहीं संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2024 हुआ भारत और श्रीलंका के बीच, कहाँ पर? श्रीलंका में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो भारत और किस देश के बीच फ्रेंड्स संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है वज्र प्रहार, इसका जो है पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया गया। तो वज्र प्रहार का जो पंद्रहवां संस्करण है ये भारत और अमेरिका के बीच आयोजित हुआ। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर रहेगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस कर लेते हैं ताकि क्वेश्चन हमें और अच्छे से डिटेल में समझ आ सके। तो फ्रेंड्स भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है वज्र प्रहार, इसका जो है पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया गया। इसका आयोजन दो से लेके बाईस नवंबर 2024 तक अमेरिका के इडाहो में Archer combat combat training centre में आयोजित हुआ। पिछला अभ्यास दिसंबर 2023 में मेघालय के उमरोई में आयोजित किया गया था। वहीं अगर हम बात करें अमेरिका की तो इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, मुद्रा क्या है यहाँ की यूएस डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा कितने करोड़ रुपए की कुल बजट के साथ नमो ड्रोन दीदी योजना जो है फ्रेंड्स की शुरू हुई? हमारा right answer option number B है 1261 करोड़ रुपए की लागत के साथ जो है फ्रेंड्स नमो ड्रोन दीदी योजना जो है ये स्टार्ट की गई है। आई डिटेल में समझते हैं तो कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा 1261 करोड़ रुपए के कुल बजट के साथ नमो ड्रोन दीदी योजना की स्टार्टिंग करी गई। फ्रेंड्स इसका उद्देश्य 2024-25 और 2025-26 के बीच 14,500 चयनित महिला स्वयं सहायता समूह को सशक्त बनाना है। इस पहल के माध्यम से कृषि दक्षता में वृद्धि होगी, महिला उद्यमिता को समर्थन मिलेगा और ग्रामीण क्षेत्रों में आधुनिक कृषि तकनीकों को जो है वो बढ़ावा मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नवंबर 2024 को नई दिल्ली के साउथ ब्लॉक में भारत के रक्षा सचिव का जो पदभार है ये किसने ग्रहण करा? तो ये करा है राजेश कुमार सिंह ने। Option number B right answer है। इमेज के थ्रू आप इन्हें देख सकते हैं। केरल कैडर के 1989 बैच के आईएएस अधिकारी हैं राजेश कुमार सिंह और इन्हें भारत का रक्षा सचिव नियुक्त किया गया है। इन्होंने आईएएस अधिकारी गिरिधर अरमाने का स्थान लिया है। इससे पहले फ्रेंड्स राजेश कुमार सिंह ने वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के सचिव के रूप में भी कार्य किया है। Next question, CII sports business awards 2024 में वर्ष की सर्वश्रेष्ठ स्पोर्ट्स लीग का पुरस्कार किसने जीता? हमारा राइट आंसर रहेगा option number B, pro kabaddi league ने। आइए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करें तो प्रो कबड्डी लीग को भारतीय उद्योग परिसंघ स्पोर्ट्स बिजनेस अवार्ड 2024 में प्रतिष्ठित best sports league of the year का अवार्ड मिला है फ्रेंड्स। ये पुरस्कार समारोह नई दिल्ली में भारतीय उद्योग परिसंघ स्कोर बोर्ड 2024 कार्यक्रम के हिस्से के रूप में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है कर्नाटक राज्य स्थापना दिवस किस दिन को मनाया गया? तो ये मनाया है कर्नाटक राज्य ने अपना स्थापना दिवस एक नवंबर को। Option number B right answer रहेगा।
कर्नाटक जो है फ्रेंड्स ये प्रत्येक वर्ष एक नवंबर को अपना स्थापना दिवस मनाता है और इसका गठन किया गया था एक नवंबर 1956 को। इस राज्य का जो पुनर्गठन है ये अधिनियम के अधीन किया गया था। कर्नाटक का पहले नाम हुआ करता था मैसूर राज्य और 1973 में पुनर्नामकरण का इसका जो नाम है वो कर दिया गया कर्नाटक। फ्रेंड्स एक नवंबर को कर्नाटक के साथ जो है अन्य आपकी सेवन स्टेट्स भी जो है अपना फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करती हैं, तो उनके नाम एक बार देख लेते हैं। तो इसमें है पंजाब, जिसकी स्थापना एक नवंबर 1966 को हुई थी, मध्य प्रदेश जो कि एक नवंबर 1956 को स्थापित हुआ था, हरियाणा एक नवंबर 1966, कर्नाटक एक नवंबर 1956, छत्तीसगढ़ एक नवंबर 2000, आंध्र प्रदेश एक नवंबर 1956, केरल एक नवंबर 1956, पुडुचेरी एक नवंबर 1954, लक्षद्वीप एक नवंबर 1956। ठीक है, तो देखिए सात स्टेट्स जो हैं वो अपना फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करती हैं इस डे को और दो जो हैं वो यूटीज। ओके, तो टोटल आपके जो है नाइन फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट होते हैं एक नवंबर को ही। दो यूटीज है इसमें से और सात आपके राज्य हैं। नेक्स्ट है आपका multi commodity exchange of India की जो नई मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक बनी है वो कौन बनी है? हमारा right answer option number D रहेगा प्रवीणा रॉय। ठीक है, ये आपका लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का। तो प्रवीणा रॉय ने multi commodity exchange of India के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ और प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी के रूप में कार्यभार संभाला है। फ्रेंड्स इनका कार्यकाल होगा पाँच वर्ष का। प्रवीणा रॉय जो है ये पी एस रेड्डी का स्थान लेगी। वहीं अगर हम बात करें multi commodity exchange of India की, तो ये जो है ये देश का सबसे बड़ा कमोडिटी डेरिवेटिव एक्सचेंज है जिसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है और स्थापित इसे किया गया था 2003 में। तो यहीं पे हमारा daily current affairs का सेशन कंप्लीट होता है। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप मुझे देंगे कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसरो ने किस राज्य या फिर यूटी में भारत के पहले एनालॉग अंतरिक्ष अभियान का शुभारंभ करा? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। नेक्स्ट है, कर्नाटक राज्य स्थापना दिवस किस दिन को मनाया गया? फोर ऑप्शन आपके पास है। इसके साथ आप मुझे ईयर भी बताएंगे कि किस ईयर में कर्नाटक की जो है वो स्थापना हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, आपको बता दूं अगर आपको हमारी ई बुक्स बाई करनी है तो हमारी वेबसाइट है W W dot Ravi books P D F dot com. इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, इजीली आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हमारी रिसेंट में लॉन्च हुई लास्ट टेन मंथ की Current Affairs की बुक भी मिल जाएगी, लास्ट नाइन मंथ की मिल जाएगी, इसके अलावा लास्ट एट मंथ की बुक भी मिल जाएगी, जी के जी एस की बुक मिल जाएगी जो कि रिसेंट में लॉन्च हुई है, पार्ट वन है, थाउजेंड क्वेश्चन इसमें है, अपकमिंग डेज में नेक्स्ट पार्ट भी देखने को मिलेंगे। और मंथली बुक मिल जाएगी अक्टूबर की, जुलाई की, ठीक है, अगस्त, सितंबर, इन सब की आपको मंथली बुक्स मिल जाएंगी सेपरेटली Current Affairs की। इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में मिल जाएंगी ई बुक, तो ज़रूर विजिट करिए हमारी वेबसाइट को। लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एकदम मिनिमम प्राइजेस में आपको बेस्ट क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है।
टेलीग्राम पे जुड़िए, Current Affairs By Ravi नाम से है। मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए, रवि जी के ऐप के नाम से है। यहाँ पे जाके आप जो है टेस्ट लगा सकते हैं फ्रेंड्स, daily current affairs का जो यहाँ पे रहता है। इसके लिए आपको फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करने हैं सिर्फ वन टाइम। इससे आप जो है वन ईयर तक यहाँ पे फ्री Current Affairs का टेस्ट लगा सकते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन डेली बेसिस पे आपके टेस्ट के यहाँ पे अपलोड होते हैं, ठीक है। केवल आपको one time forty nine rupees pay करने हैं, इससे आप वन ईयर तक फ्री टेस्ट लगा सकते हैं। जीके क्विज लगा सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारा फ्री कंटेंट यहाँ पे दिया जाता है, फ्री पीडीएफ दी जाती है आपको स्टैटिक और करंट दोनों की बाईलिंगुअल में, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में। तो ज़रूर इंस्टॉल करिए मोबाइल एप्लीकेशन को, और जिन्होंने इंस्टॉल करा हुआ है वो इसे अपडेट कर लें। eBooks का लिंक और ऐप का लिंक दोनों का आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिलेगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक और इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन के साथ। Thank you so much for watching this video.